चुबू ने मुझसे कहा कि ये दोनों हमेशा से एक दूसरे के तच में रहे हैं। तुम्हारी शादी के बाद भी। वो रात याद है तुम्हें जब प्रिया किड्नाप हुई थी। हाँ, वो कपड़े पदल कर घर आई थी राम। क्योंकि माबाप की गल्ती की सजा अक्तर बच्चों को ही मिलती है। आपकी गल्ती की सजा मुझे मिल रही है। और मेरे बच्चे को भी मिलेगी। वो कभी अपने पिता को नहीं जान पाएगा। राम से तुम्हें कहना होगा कि ये बच्चा उसका नहीं। क्रिष्का है। क्या? मैं ये जूट क्यों बोलूगी? ये बच्चा मिस्र कपूर का है। ये लेकिन तुम कहोगी ये बच्चा क्रिष्का है। और ये भी कहोगी कि आज के बाद तुम राम को कभी नहीं देखना चाहती। मौम, मैं कुछ भी बोल लूग। पर मिस्टर कपूर ये बात नहीं मानेंगे। हां तुम मनवाओ ना तुम क्योंकि राम भी मजबूरी में आखे अपना फर्ज समझ के इस बच्चे को अपना तो लेगा लेकिन हर रोज ब्रिया तुम्हारे चेहरे को देखकर वो दिल-दिल मरेगा आफटर ओल उसकी बेहन तुम्हारे वज़े से ही तुम्हारी है पर मौम इसमिस, बच्चे की क्या गलती? मेरी शिवी की क्या गलती थी प्रेया बस यही कि उसने अक्की से प्यार किया उसकी सजा मिली है उसे और इसी लिए तुम्हे और तुम्हारे बच्चे को सजा मिलेगी महींद्र सूथ का खून होने की सजा मिलेगी तुम राम को कंविंस करोगी ये बच्चा प्रिश्का ही है ये शादी एक समझोता थी and you had a night of weakness Mr. Kapoor कभी नहीं मानेंगे कि मैं उनसे प्यार नहीं करती हूँ प्यार की वज़े से तो उसे ये सजा मिल रही है वो कत्रा है वो anyway प्रिया तुम्हे याद है तुम्हे मुझसे एक बादा किया था कि जिंदगी में अगर तुम कभी भी मेरी फैमिली को प्रोटेक्ट करने से चूकी तो मैं जो सजा दोगी तुम्हें मन्जूर होगा याद है मैं आज अपनी मा के सामने ये कसम खाते है अगर मैं मिस्टर कपूर को या इस परिवार को अपने पिता की कर्टूतों से नहीं बचा पाई आपकी हर एक सजा मुझे मन्जूर होगी आप प्लीज ऐसा मत कीजे याद है के नहीं प्लीज मैं तुम से देखो प्रिया, I'm telling you मैं बेस्ट लॉयर हायर करूँगी और वो ये प्रूफ करेगा कि ये प्रूफ करेगा एक तुम राम से खुद दूर हो जा और अपने बच्चे के साथ एक अच्छी खुशाल जिंदगी चीओ या तो पिर दूसरा मैं तुम्हे खुद राम की जिंदगी से निकाल बाहर भीगो और तुम्हारा बच्चा अनात आश्र में पले एक बात अनशली गां प्रिया तुम्हारे ल्ये पहला option बेटर cinian तुम्हारे बच्चे के पास पाप ना सही मा तो हो गी पातव, दो होगी वाद इस laws जानता हूं कि प्याज को नहीं बोल रही है इन फैक्ट वो अब सच बोल रही है राम राम मैंने तुम से मैंने बहुत सी चीजे नोटिस की राम लेकिन मैंने तुम से कहा नहीं अलीबाग जाने के पहले तुम्हें याद है क्रिश हमारे घर आया था डिनर के लिए यूनो प्रिया और उसकी केमिस्ट्री देखकर पता नहीं मुझे डाउट हुआ और इसलिए मैंने शुबू से कहा उन दोनों पर नजर रखने के लिए बाद में शुबू ने मुझसे कहा कि ये दोनों हमेशा से एक दूसरे के तच में रहे हैं तुम्हारी शादी के बाद भी तुम्हें वो रात याद है तुम्हें जब प्रिया किड्नाप हुई थी हाँ वो कपड़े पदल कर घर आई थी राम हम में से किसी ने ध्यान नहीं दिया और मुझे लगता है कि शायद उसी रात उसका कोई वीक मोमेंट हो गया होगा और उन दोनों के बेचे ले स्टॉप, स्टॉप, स्टॉप नहीं मैं तुम्हें तकलीफ में नहीं देखना चाती थी इसलिए मैंने आज तक बात नहीं बताई तुम्हें लेकिन राम वो लड़की इन फाइक वो विल की बात भी मैंने सिर्फ इसी रीजन से कहा राम वो लड़की प्रिया महेंद्रा सूथ की बेटी है उसके खून में धोके बासी है प्रिया, यह क्या किया तुने? तु ठीक तो है कैसे कर सकती है यह सब तू ऐसा क्या क्या है मैंन यह तू पूछ नहीं है राम से ये कहने के बाद कि वो बच्चा उनका नहीं है बच्चे मैं समझती हूं कि तू मुझ से नाराज है तुझे इसका हग भी है तू बिल्कुल सही है पर बच्चे राम से उनके बच्चे के बाद शुपाना ये सही नहीं है यह बिल्कुल गलत है प्रिया अरे कुछ तो बोल तो छुप क्यों है प्रिया ऐसे क्यों बैठी है बोल ना कुछ मैं मिस्टर कपूर को और बरबाद नहीं करना जाती बरबाद? प्रिया ऐसा करके तो कैसे उन्हें आबाद कर रही है बोल राम ने अभी अभी अपनी बेहन को खोया है अब तू कह रही है कि राम अपने होने वाले बच्चे और अपनी पत्व को भी खो देंगे नहीं मा उन्होंने मुझे उसी दिन खो दिया था जिस दिन आप मुझे उनसे अलग कर ले आई थी जब कपूर मैंचन छोड़के मैं आपके साथ पापस आई थी कितनी पार मिस्टर कपूर ने मुझे से पूछा सवाल की लेकिन हर बार मैं बस यही कहती रहे कि मेरी मा जूट नहीं बोल रही है मेरी मा सच्ची है लेकिन नहीं मेरी मा ने जूट बोला है इस वज़ा से आज मुझे जूट बोलना पड़ा है कि मेरा बच्चा जो जाएज है उसे ना चाहिस खेर, मुझे इस बाहरे में आपसे बात पही करनी है आप क्यों आई है यहाँ पर यहाँ मुझे यहाँ क्यों फेचा बच्चे के न्यूज, देख क्योंकि मैं भी खुष थी तुम्हारी तरह पागलों की तरह खुष थी लेकिन जब मैं जब प्रिया ने मुझे हकिकत बताई मेरा सपना तूट किया राम राम उसने आज साफ साफ कहा कि उसका और क्रिश का क्या रिष्टा है उसके पेट में क्रिश का बच्चा पल रहा है राम नहीं येस मैं मैं प्रिया को जानता हूँ, वो ऐसी नहीं है वो ऐसी बच्चा मेरा है, मैं कह रहा हूँ नहीं है, नहीं नहीं है राम बच्चा क्रिश का है परना प्रिया जूट क्यों बोलेगी वो भी अब बच्चे की आड में वो जेल से निकल सकती है लेकिन वो फिर भी वो ही कह रही है कि वो बच्चा क्रिश का है वो सच कह रही है राम उसके पेट में क्रिश का बच्चा है और वो सच इसलिए कह रही है क्यूंकि वो आज भी कृष से ही प्यार करती है यह रो प्लीज एक्सेप्ट कर लो रा एक्सेप्ट कर लो कि तुम्हारी और प्रिया की शादी की वज़े चलके राख हो चुकिये वो शीवी मर चुकिये ना नस्तियों की तरह मेरे पास कोई रास्ता नहीं था प्रिया सच मा अब भी आप यही बोलेंगी आपके पास रास्ता था जब मैंने आपसे कहा था कि मुझे मिस्टर कपूर सेया किसी से भी शादी नहीं करनी है तो आपके पास चॉइस थी पर आपने मेरा साथ नहीं दिया क्यों नहीं दिया? क्यूंकि मैं बस तेरी खुशी चाहती थी, बच्चे. तो फिर आज आप उस इंसान को दोका कैसे दे सकती है जिसके साथ आप मेरी खुशी चाहती थी, मा? नहीं, बिटा. मैं नहीं. मैं बताती हूँ. आपने मिस्टर कपूर की अच्छाई का फाइदा उठाया है. आपको लगा कि वह आपको मानते हैं, तो आप जो चाहेंगी, कहेंगी और करेंगी, वह लोटकर आपके पास वापस आजाएंगे हैंना? पर नहीं, अब बस, बहुत हो गया, अब और कुछ नहीं. मैं यह सब कुछ खतम करना चाहती हूँ, और मैं कुछ नहीं चाहती हूँ. मैं मिस्टर कपूर की जिंदी का शराफ हूँ. इसलिए सबसे पहले मुझे उनसे दूर चले जाना चाहिए, जो आज मैंने कर दिया है. पर नहीं प्रियो, यह शराफ नहीं है. मैं हूँ, मा मैं हूँ, महींद्र सूथ की बेटी हूँ, आपकी बेटी हूँ, मैं शराफ है यह. अज हमारी वज़ा से एक अच्छा इंसान, जिसने हमें इतना कुछ दिया, इतना प्यार किया, हमने उसकी जिंदगी नर्ग बना दे, जीते जी नर्ग बना दे. नहीं, नहीं, आपको क्या लगाता, मा? आप सर के बारे में और जीजू के बारे में जो सच जानती थी, वो जानने के बाद मिस्टर कपू रिशान का साथ नहीं देते, उसे अकेला छोड़ देते, आपने ऐसा सोच लिया, मा, वो आप से जादा, मुझ से जादा, सारा दी स करते थे शान के लिए, आपने ऐसा क्यो सोचा? पर नहीं, आपने अपने बेटे के बारे में एक बार नहीं सोचा, एक दमाद के लिए आपने दूसरे दमाद को जीतेजी मार दिया, मा? नहीं, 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 प्रीया, ऐसे मन ब आपकी गलती की सदा मुझे मिल रही है और मेरे बच्चे को भी मिलेगी वो कभी अपने पिता को नहीं जान पाएगा और ये सब आपकी वज़े सिवा, सब कुछ आपकी गलती है बस, अब बहुत हो गया बस मुझे इस बारे में और बात नहीं करनी आज वो सबक आपने मुझे फिर से दिला दिया है याद जो मिस्टर सूद ने एक बार याद दिला है था कि कोई किसी का नहीं होता है आप बस अकेले होते हो और आज मैं यहाँ अकेली हूँ कोई नहीं है मेरा अब आप प्लीज जाहिए मुझे कम से कम यहां तो चैन से रहने दीजा शिवीना से माफी मांगने दीजे अपने बच्चे से माफी मांगने दीजे प्लीज जाहिए आप जाहिए यहां से आप इससे नहीं कर सकते हैं मैं जानता हूंसर अप्रिया ऐसे नहीं है उन लेइन, नहीं वह.. चाहिए नहीं मानने वाले यह गुंपिर के वांब करीया के मास ही जाहिए इसकिंगा अप्रिया के बच्ट को मैं चलिए आखिए यासे मुझा कह रहा है तू मुझा कह रहा है तू मेरी बात सुन यार मेरी बात सुन यार I'm so sorry मुझा माफ कर दीजे I failed you इस परिवार को बचानी पाया मैं अपनी बच्ची शिवी को ने बचा पाया सब कुछ प्रिया की वज़े से हुआ है उसने मुझसे मेरी बच्ची को छीना तुमसे तुमारी बहन को छीना और तुम्हें दोका देकर किसी और के बच्चे को वो I beg you please प्रिया नाम के श्राप को हमारे परिवार से मिटा दो उससे भूल जाओ रा हुमेशा हुमेशा के लिए भूल जाओ या तु पर तूसरा मैं तुम्हें खुद राम की जिंदगी से निकाल बाहर भीगो और तुम्हारा बच्चा अनात आश्रमें बले मेरी मज़े देशी भी की जाँ चली तई तू क्यो रो रही है प्रिया ये तो तेरी किसमत का लिखा है जो पाएगी उसे खो देखी जैसे मिस्टर कपूर को खो देखी आपका शराप मुझे लग गया आपका शराप मुझे लग गया मिस्टर सूथ मुबारक हो मुबारक हो नहीं कुछ पी हो जाए मैं टूटूंगी नहीं बिल्कुल नहीं टूटूंगी क्योंकि मैं अखेली नहीं हूँ मेरे पास मिस्टर कपूर की निशानी है हमारे प्यार की निशानी है और मेहना तुम्हे बिल्कुल उनके जैसा बनाऊगी तुम मैं मिस्टर कपूर दिखाए देंगी वही हसी, वही बाते, वही हरकते मिस्टर कपूर छल केंगे तुम में देखना भले आप हमारे साथ ना रहें, मिस्टर कपूर और आप साथ ना रहकर भी मेरे साथ होंगे हमेशा और यही मेरी जिंदगी के नई शुरुवात होगी खतम कर दिया तुमने प्रिया, सब खतम येस, आई दू लाइक प्रिया क्रिश तु मेरा क्रश था, मिस्टर कपूर और मेरी लाइफ में भी क्रिश की जगा कोई नहीं ले पाए अज तुमने हमारे जिश्टे को नहीं मारा मुझे ही जान से मार दिया राम कपूर को अब कुछ नहीं बचा मुझ में सबाए नफरत और कुछ सेख राम बी कैफुल आई यूके चुना मत मुझे मेरी शादी तूटी तुमारी वज़स प्रिया मा बनने वाली है वह भी तुम्हारे बच्चे की मेरे बच्चे की मा प्रिया ने मिस्टर कापूर से बोला क्या है कोई हाजर्ट जवाब नहीं यह तुम्हारे पास हाँ इतना तो कही सकते हो ना कि तुम उसे उतरा ही तूट के चाहोगे जिता मैं चाहता था हर कदर में उसके साथ चलोगे जैसे मैं चलता था Just tell me, Chris, you'll be there for her Hold on! Just sit! Sorry Sorry? How could you be here? क्यों किया तुम्ने असा? Okay, okay, I'll never ask you I'm so happy that people don't be so lazy when they are so lazy as they are so lazy when they are so lazy I don't have any exception, Prieha He was saying to me today, that I will keep your mind What? He's never gonna be fine, Prieha I'm so happy that I've been doing everything right I've been doing a lot of trouble for her But in the closure? पर किस कीमत पर? प्रिया, जंदगी में हर चीज, हर चॉइस की कीमत होती है पर अब नहीं होगी, क्रिश मतलब? मतलब की मिस्टर कपूर की जिंदगी से निकलने के लिए खुद कोन की नजरों में गिराने के लिए मैंने तुम्हारा नाम इस्तमाल किया तुम्हें बीच में ड्रैग किया लेकिन तुम्हें कोई साक्रिफाइस करने की जरूरत नहीं है मैं तुमसे कोई उमीद नहीं रखूंगी ये ये तुम्हारा डिसिजन? ये मेरा ही डिसिजन है यह लड़ाई मेरी है और इस बच्चे की जिम्मेदारी भी मेरी है सिर्फ मेरी यह मैं मैं सिर्फ तुम्हारा साथ देना जाहता हूं As a friend, please let me दोस्तो इसलिए सीधा मुझ पर मना कर रहे हूं Please Krish, मैं यह खुद करना चाहती हूं अकेले मैं नहीं चाहती की मेरा बच्चा मुझे कमजोर समझे, बे सहारा समझे या उसे ऐसा लगे की उसकी मा की जिन्दगी अदूरी है मैं ऐसा बिलकुल नहीं चाहती Situation चाहे जो भी हो पर खुशिया होंगी प्यार होगा और विश्वास होगा ठीक है अब तुम ऐसे गह रहे हो तो ऐसे होगा प्यार था खडूस बट कभी मेरी जुरत पड़े तो बस एक बार याद कर लेना है ये बंदा हाजिर हो जाएगा पक्का I'll see you I love बारिश I hate बारिश आपको पता बेठा आपकी पापा को बारिश बहुत पसंद है वो कहते हैं की बारिश की पार्नी मेना सारे गम दुल जाते है और नही उमीदे आती है देखना हमारे साथ भी बिलकुल वैसे ही होगा चुकि मुझे आपके पापा की हर बात पर पूरा यखीन है राम रुक नंदिनी आउंटी ने मुझे बताया हमो के आदी यासू नहीं है भारिश की बूंदे हैं राम घर चल यार छोड यार ये सब छोड़ना ही तो है क्या? सब कुछ अब तो इस बारिश से भी नफरत हो गई है प्यार करना सिखाऊंगी मैं आपको इस बारिश से बिलकुल वैसे जैसे आपके पापा करते है और आप प्रॉमिस यू मैं आपको हमेशा खुछ रखूंगी और आपकी खुशी में आपकी ममा हमेशा खुछ रहेगी हमेशा प्रॉमिस यूवच्छ गजी में आपकी मैं त्यूपस्ट रहेज़़ से रहे संवी प्रॉमिस खुछ लिक्ट्री वीडियो से इंजा को तो और दुबर क्या रखुछ राखुछ रखुछ रखुछ और रखुछ सूँड़ बार डिलक्स.्टिव 10 जूज़